नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NAMOTECHNICIAN में एक और नए टॉपिक के साथ। फ्रेंड्स, आज हम लोग पढ़ेंगे special files के बारे में और इसके जो टाइप्स हैं उसके बारे में हम लोग जानेंगे। और जितने भी कॉमन टाइप के फाइल्स थे उस according to according to shape कितने टाइप्स होते हैं, अकॉर्डिंग टू ग्रेड, तो जितने भी कॉमन टाइप के फाइल थे वो सब हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। आज हम लोग बात करेंगे special files के लिए, यानी वैसा फाइल जो स्पेशल काम के लिए बनाया गया है। तो एक एक करके चलिए हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे रिफलर फाइल का। तो इसका आप फिगर देख सकते हैं, इसका क्रॉस सेक्शन, ठीक है, ये डिफरेंट है। इसका यूज किया जाता है डाई सिंकिंग, इनग्रेविंग और सिल्वर स्मिथ वर्क के लिए, यानी ये इसका यूज कास्टिंग से रिलेटेड इसका यूज किया जाता है। डाई सिंकिंग यानी डाई में जो कैविटी बनाया जाता है तब रिफलर फाइल का यूज किया जाता है फाइलिंग करने के लिए। इन-, इनग्रेविंग यानी किसी मेटल के ऊपर अगर कोई चित्र बनाना हो तो रिफलर फाइल का यूज किया जाता है। और जो सुनार होता है वो भी रिफलर फाइल का यूज करता है। ये डिफरेंट शेप्स में पाया जाता है और स्टैंडर्ड कट्स ऑफ टीथ इसमें होते हैं। क्लियर। नेक्स्ट बात करेंगे मिल्स ऑफ फाइल का। तो मिल्स ऑफ फाइल का जो टीथ होता है सिंगल कट टीथ होता है और इसका शेप्स या तो राउंडेड होता है, इसका जो एज होता है या तो राउंडेड होता है, स्क्वायर होता है और डिफरेंट भी होता है। फिगर में देख सकते हैं। इसका यूज किया जाता है जो लकड़ी काटने वाला सो होता है, जिससे लकड़ी काटा जाता है, उसके जो टीथ होते हैं उसको शार्पनिंग करने के लिए, शार्प करने के लिए मिल्सो फाइल का यूज किया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे क्रॉसिंग फाइल का। क्रॉसिंग फाइल का यूज जहां हाफ राउंड फाइल का यूज किया जाता है वहां पे क्रॉसिंग फाइल का यूज किया जाता है। इसका जो साइड होता है, दोनों साइड जो होता है दोनों डिफरेंट कर्व्स का होता है, एक बड़ा होता है एक छोटा होता है। इसे फिशबैक फाइल भी कहा जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे बैरेट फाइल के बारे में। बैरेट फाइल जैसे हम लोगों का ट्रायंगुलर फाइल होता है लगभग उसी तरह से है, लेकिन इसका क्या है, जो नीचे का नीचे का जो फेस है, ठीक है, इस तरह से ट्रायंगुलर फाइल का शेप है, तो नीचे का जो फेस है इसी में जो बड़ा फेस है उसी में टीथ कटा रहता है।
इसका यूज शार्प कॉर्नर्स में फाइलिंग करने के लिए किया जाता है। क्लियर। नेक्स्ट बात करेंगे टिंकर्स फाइल का। इसमें आप एक फाइल देख सकते हैं, रेक्टेंगुलर फाइल है। इसमें जो इसका जो बॉटम फेस होता है उसी में टीथ कटा रहता है, उसके ऊपर हैंडल को फिट किया जाता है। ठीक है, ये क्या है, ये हमारा फाइल है, इसके ऊपर हैंडल को फिट किया गया है। इसका यूज किया जाता है ऑटोमोबाइल बॉडीज आफ्टर टिंकरिंग, यानी जो ऑटोमोबाइल कंपनी है जहाँ पे ऑटोमोबाइल का पार्ट्स बनाया जाता है तो फिनिशिंग करने के लिए हम लोग टिंकर्स फाइल का यूज करते हैं। यानी और अगर कहीं किसी ऑटोमोबाइल पार्ट्स का मरम्मत भी किया जाता है तो उसके बाद जो है हम लोग टिंकर्स फाइल का यूज करके उस पार्ट का फिनिशिंग करते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे रोटरी फाइल के बारे में। तो रोटरी फाइल का सेंक क्या होता है, राउंड होता है। तो इसमें इसको चलाने के लिए स्पेशल मशीन, पोर्टेबल मोटर और फ्लेक्सिबल शाफ्ट दिया जाता है। ठीक है, इसका यूज किया जाता है die sinking and mould making work में। ठीक है, दोनों कास्टिंग से रिलेटेड टर्म्स है। डाई सिंकिंग यानी डाई में जो कैविटी बनाया जाता है, और मोल्ड मेकिंग मतलब मेटल, मेटल में कैविटी बनाना इस तरह से। उसके बाद अगर किसी मेटल को लिक्विड फॉर्म में मोल्ड में डाल देते हैं और जब लिक्विड मटेरियल जब जम जाता है तो जो मोल्ड का शेप होता है उस शेप को वो गेन कर लेता है। तो ये होता है मोल्ड मेकिंग। दोनों टर्म्स जो है कास्टिंग से रिलेटेड है। नेक्स्ट बात करेंगे machine files for hand filing machine. तो ये डिफरेंट शेप में पाया जाता है। These machine files are double cut, इसमें डबल कट टीथ कटे होते हैं। ये आसानी से फाइलिंग मशीन में फिट हो जाते हैं। लेंथ और shape according to machine capacity different होता है। These file इस these files are use, जितने भी मशीन फाइल्स है इसका यूज इनर और आउटर सरफेस में फाइलिंग करने के लिए यूज किया जाता है। साथ ही साथ जो डाई सिंकिंग और टूल रूम वर्क के लिए इसका यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स यही था special files. अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, और अगर आपको कुछ सीखने को नहीं मिला या फिर आपको वीडियो पसंद नहीं आया तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं कोशिश करूंगा इम्प्रूव करने का। तब तक के लिए धन्यवाद।